स्टडी आईक्यू के auditorial कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवानी। इस कार्यक्रम में UPSC और राज्य सिविल सेवा परीक्षा के मेंस एग्जाम को ध्यान में रखते हुए टॉपिक को कवर किया गया है। कार्यक्रम में आज का टॉपिक है राजनीति का अपराधीकरण। ये टॉपिक सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के भारतीय राजनीति खंड से जुड़ा हुआ है। हम उम्मीद करते हैं कि ये टॉपिक आपके मेंस एग्जाम के लिए बेहद कारगर साबित होगा। तो आइए अब कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। अक्सर कहा जाता है कि राजनीति समाज से अपराधों को दूर करने का एक जरिया होती है। ये देश और समाज को एक सही दिशा और दशा देने का काम करती है। देश की छवि को दुनिया भर में सुधारने का काम करती है। लेकिन जब यही राजनीति करने वाले राजनेता तमाम अपराधों में लिप्त होते हैं तो सवाल उठना स्वाभाविक है। निश्चित तौर पर जब राजनीति करने वाले ही अपराधी होंगे तो क्या समाज और देश अपराध मुक्त हो पाएगा? भारत जैसे देश में जहां पर लोग इन तथाकथित राजनेताओं को अपना आदर्श मानते हैं, तो ऐसे में क्या समाज में अपराध नहीं बढ़ेंगे? तो चलिए आज के इस कार्यक्रम में हम राजनीति के अपराधीकरण के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। साथ ही चर्चा करेंगे कि इसके क्या कारण हैं और इसके संभावित प्रभाव क्या हो सकते हैं। इसके अलावा बात करेंगे राजनीति के अपराधीकरण से कैसे निपटा जाए और आगे की राह क्या हो सकती है। आखिर में टॉपिक से संबंधित मुख्य परीक्षा का एक सवाल भी डिस्कस करेंगे। तो इसी के साथ सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं कि आखिर राजनीति का अपराधीकरण होता क्या है। भारत में राजनीति का अपराधीकरण कई वर्षों से चिंता का विषय रहा है। यह अपराधियों, कानून तोड़ने वालों और भ्रष्ट व्यक्तियों की राजनीतिक व्यवस्था में घुसपैठ को दिखाता है। ये देश और इसके नागरिकों की कीमत पर अपने खुद के हितों को आगे बढ़ाने के लिए अपनी शक्ति और प्रभाव का इस्तेमाल करते हैं। कहा जा सकता है कि समस्या बड़ी है और कई वर्षों से चर्चा का विषय रही है। राजनीति के अपराधीकरण का मतलब है राजनीति में अपराधियों और आपराधिक आरोपों वाले व्यक्तियों की बढ़ती भागीदारी। इसके अलावा जब आपराधिक पृष्ठभूमि से आने वाले लोग और राजनेता निर्वाचित प्रतिनिधि बनते हैं तो ये राजनीति के अपराधीकरण की शुरुआत होती है। राजनीति में अपराधियों की भागीदारी से वे चुनाव लड़ सकते हैं और संसद और राज्य विधानमंडल के सदस्य के रूप में निर्वाचित भी हो सकते हैं और ये मुख्य रूप से राजनेताओं और अपराधियों के बीच साठगांठ की वजह से होता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि फिलहाल आपराधिक पृष्ठभूमि वाले कई राजनेता राजनीतिक दलों में बड़े पदों पर पहुंचने में कामयाब रहे हैं और कुछ मामलों में तो राज्य और केंद्र सरकारों में मंत्री भी बन गए। इसका पूरे देश पर विनाशकारी प्रभाव पड़ा है। इन समस्याओं की जड़ें देश में आजादी के बाद से ही दिख सकती हैं। जब देश अपने लोकतंत्र की स्थापना के लिए संघर्ष कर रहा था, उस वक्त राजनीतिक वातावरण ठीक नहीं था और राजनीतिक दल अपने विरोधियों पर बढ़त हासिल करने के लिए बेताब थे।
इस प्रतिस्पर्धी माहौल में कई राजनेता चुनाव जीतने में मदद करने के लिए आपराधिक तत्वों की ओर मुड़े। इसने भारत में राजनीति के अपराधीकरण की शुरुआत की। अगर आंकड़ों की बात करें तो एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स और नेशनल इलेक्शन वॉच की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2019 के लोकसभा चुनावों में 43 फीसदी सांसदों ने अपने खिलाफ आपराधिक मामलों की घोषणा की थी और 29 परसेंट ने गंभीर आपराधिक मामलों की घोषणा की, जैसे हत्या, अपहरण और महिलाओं के खिलाफ अपराध। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसीआरबी की एक रिपोर्ट में पाया गया कि 2014 से 2018 के बीच चुने गए प्रतिनिधियों के खिलाफ भारतीय दंड संहिता आईपीसी की विभिन्न धाराओं के तहत मामले दर्ज थे, जिनकी संख्या में चौवालीस फीसदी की वृद्धि हुई। इसके अलावा एनसीआरबी की क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट के मुताबिक 2019 में राजनेताओं द्वारा किए गए अपराधों के 9,427 मामले थे, जिनमें से चार हज़ार उनतीस मामले भ्रष्टाचार से संबंधित थे। अब सवाल उठता है कि भारत जैसे लोकतंत्र में आखिर राजनीति में अपराधियों के घुसपैठ के क्या कारण हो सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ अब चर्चा कर लेते हैं कि आखिर राजनीति के अपराधीकरण की क्या वजहें हो सकती हैं। इसकी वजहों में सबसे प्रमुख है चुनाव में जीतने का फैक्टर। उम्मीदवार का चयन और टिकट देते वक्त राजनीतिक दलों का ध्यान मुख्यतः इस बात पर होता है कि किस उम्मीदवार के जीतने की ज्यादा संभावना है। जब किसी उम्मीदवार के जीतने की क्षमता पर गौर किया जाता है तो ये स्पष्ट है कि आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवारों के जीतने की क्षमता साफ छवि वाले उम्मीदवार की तुलना में दोगुनी होती है। यही कारण है कि हर चुनाव में राजनीतिक दल आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवारों को खड़ा करते हैं। इसके अलावा चुनाव में अधिक से अधिक वोट पाने और सत्ता हासिल करने के लिए राजनीतिक दलों के द्वारा चुनावों और अन्य गतिविधियों के लिए बड़े पैमाने पर पैसे खर्च किए जाते हैं और इसी खर्च को पूरा करने के लिए राजनीतिक दल अपराधी और भ्रष्टाचारी उम्मीदवारों को चुनावी मैदान में उतारते हैं। हमारे देश में चुनाव लड़ते वक्त प्रायः सुशासन नदारत रहता है। इसके अलावा शासन की इस कमी को देखते हुए आमतौर पर राजनीतिक दलों द्वारा निष्पक्ष चुनाव लड़ने के लिए निर्धारित उचित प्रक्रियाओं का पालन नहीं किया जाता। इस वजह से राजनीति का अपराधीकरण बढ़ता जा रहा है। भारत जैसे देश में जहां जाति और धर्म सभी क्षेत्रों में प्रमुख भूमिका निभाते हैं, ऐसे में राजनीतिक दलों द्वारा मैदान में उतारे गए उम्मीदवारों की आपराधिक छवि भी चुनाव पर बेहद ज्यादा प्रभाव नहीं डाल पाती, क्योंकि मतदाताओं का एक बड़ा हिस्सा जाति या धर्म जैसे सामुदायिक हितों के एक संकीर्ण नजरिए से मतदान करता है। साथ ही चुनावों में राजनीतिक दलों द्वारा धन और बाहुबल का अत्यधिक इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से राजनीतिक दलों द्वारा बाहुबली टाइप लोगों को मैदान में उतारना जरूरी हो जाता है। भारत की जनता में अभी भी जागरूकता का पर्याप्त अभाव दिखता है। साथ ही लोकतंत्र के सिद्धांतों के बारे में जानकारी का भी अभाव है। ऐसे में भोली भाली जनता इन उम्मीदवारों की बातों में आसानी से आ जाती है और ये उम्मीदवार जीतने में सफल हो जाते हैं। इसके अलावा आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवारों के द्वारा लोगों को डरा धमका कर भी वोट वसूली की जाती है और लोग इनके भय से इन्हें वोट कर ही देते हैं। लेकिन इसके परिणाम देश और लोकतंत्र के लिए बेहद घातक होते हैं। अब एक नजर राजनीति के अपराधीकरण के परिणामों पर भी डाल लेते हैं। अगर राजनीति के अपराधीकरण की बात करें तो भारतीय राजनीति और देश के कानून निर्माण में आपराधिक पृष्ठभूमि वाले व्यक्तियों का अस्तित्व देश के लोकतंत्र को बुरी तरह प्रभावित करता है। इससे देश को भारी नुकसान उठाना पड़ता है, देश का विकास प्रभावित होता है और देश पिछड़ेपन से बाहर ही नहीं निकल पाता। इसके अलावा ये उपयुक्त उम्मीदवार चुनने के लिए मतदाताओं की पसंद को सीमित कर देता है। साथ ही ये स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के खिलाफ भी है, जो लोकतंत्र का आधार है। राजनीति का अपराधीकरण लोकतंत्र के लिए एक गंभीर खतरा है, क्योंकि ये कानून के शासन और लोकतांत्रिक संस्थानों को कमजोर करता है। जब आपराधिक पृष्ठभूमि वाले राजनेता सार्वजनिक पद पर आसीन होते हैं तो ऐसे में वो अपनी शक्ति का उपयोग न्याय प्रणाली को नष्ट करने और अपने हितों की पूर्ति के लिए करते हैं। इससे सुशासन की कमी हो सकती है और देश के सामने महत्वपूर्ण मुद्दों का समाधान करने में विफलता हो सकती है। राजनीति का अपराधीकरण अक्सर भ्रष्टाचार को बढ़ावा देता है। आपराधिक पृष्ठभूमि वाले राजनेता व्यक्तिगत लाभ के लिए अपनी शक्ति का उपयोग करने की अधिक संभावना रखते हैं, जिससे देश में व्यापक भ्रष्टाचार पनप सकता है। इसके अलावा ये भी देखा गया है कि आपराधिक पृष्ठभूमि वाले राजनेता अक्सर धन बल का इस्तेमाल कर चुनाव जीतते हैं और चुनाव जीतने के बाद खर्च किए गए धन की भरपाई करने के लिए भ्रष्टाचार करते हैं और भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने वाली नीतियां बनाते हैं। राजनीति के अपराधीकरण से राजनीतिक दलों का अपराधीकरण हो सकता है। आपराधिक तत्व राजनीतिक दलों पर नियंत्रण हासिल कर सकते हैं और उन्हें अपने फायदे के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये लोकतांत्रिक संस्थाओं को और कमजोर कर सकता है और कानून के शासन को कमजोर कर सकता है। जब आपराधिक पृष्ठभूमि वाले राजनेता सार्वजनिक कार्यालय धारण करते हैं तो ये राजनीतिक व्यवस्था में जनता के विश्वास को खत्म कर सकता है। इससे जनता के बीच उदासीनता और मोहभंग हो सकता है। लोगों का लोकतांत्रिक संस्थानों और कानून के शासन में विश्वास कम हो सकता है और जब लोकतांत्रिक व्यवस्था में लोगों का विश्वास कमजोर होता है तो ये भारत जैसे लोकतंत्र के लिए और भी खतरनाक साबित हो सकता है। भारतीय राजनीति में अपराधियों का प्रवेश सार्वजनिक जीवन में अपराध को और बढ़ावा देता है। ये कार्यकारी, नौकरशाही, विधायिका और अदालतों समेत राज्य संगठनों को नकारात्मक रूप से प्रभावित करता है। एक प्रमुख समस्या ये भी उत्पन्न होती है कि जब कानून तोड़ने वाले ही कानून निर्माता बन जाते हैं तो ये उम्मीद किससे की जाए कि कानून के शासन का पालन होगा।
ऐसे में ये भाई भतीजावाद को बढ़ावा देते हैं और उच्च पदों पर अपने रिश्तेदारों और सगे संबंधियों को बैठाने की कोशिश में रहते हैं, जिससे योग्य व्यक्तियों के साथ नाइंसाफी होती है। इस तरह राजनीति के अपराधीकरण के बेहद भयंकर परिणाम देश को भुगतने पड़ते हैं। लेकिन सवाल उठता है कि राजनीति के अपराधीकरण के बारे में सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है। आइए राजनीति के अपराधीकरण के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के कुछ मामलों पर नजर डालते हैं। 2002 में एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स बनाम भारत संघ मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि राजनीति का अपराधीकरण लोकतंत्र के लिए एक गंभीर खतरा है और भारत के चुनाव आयोग को यह सुनिश्चित करने के लिए दिशा निर्देश जारी करने का निर्देश दिया कि आपराधिक रिकॉर्ड वाले उम्मीदवारों को राजनीतिक दलों द्वारा चुनाव लड़ने के लिए टिकट न दिया जाए। कोर्ट ने यह भी आदेश दिया कि उम्मीदवारों को अपने नामांकन पत्र में अपने आपराधिक रिकॉर्ड का खुलासा करना होगा। 2013 में लिली थॉमस बनाम भारत संघ मामले में सुप्रीम कोर्ट ने पाया कि सजा याफ्ता अपराधियों को सार्वजनिक पद पर बने रहने की अनुमति देना लोकतंत्र के सिद्धांतों के खिलाफ है और ये माना कि संसद या राज्य विधानसभा का कोई भी सदस्य जो अपराध का दोषी है, उसे दो साल या उससे अधिक की जेल की सजा सुनाई गई है तो वो संसद या राज्य विधानसभा की सदस्यता से अयोग्य घोषित किया जाएगा। अदालत ने यह भी घोषित किया कि एक सजा याफ्ता सांसद अपील लंबित रहने के दौरान चुनाव नहीं लड़ सकता। 2018 में पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन बनाम भारत संघ मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राजनीति का अपराधीकरण एक कैंसर है जो लोकतंत्र के महत्व को खा रहा है और राजनीतिक दलों को उनकी वेबसाइटों, सोशल मीडिया हैंडल और समाचार पत्रों में अपने उम्मीदवारों के आपराधिक रिकॉर्ड प्रकाशित करने का निर्देश दिया। इसके अलावा अदालत ने भारत के चुनाव आयोग को यह सुनिश्चित करने के लिए एक फ्रेमवर्क भी तैयार करने का निर्देश दिया कि उम्मीदवारों के आपराधिक रिकॉर्ड की जानकारी प्रभावी ढंग से प्रसारित की जाए। 2019 में महिपाल सिंह राणा बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राजनीति का अपराधीकरण बेहद चिंता का विषय है और इस समस्या से निपटने के लिए तत्काल कार्रवाई की मांग की। अदालत ने केंद्र सरकार को राजनेताओं के खिलाफ मामलों की त्वरित सुनवाई के लिए विशेष अदालतें स्थापित करने का भी निर्देश दिया। अब ये भी जरूरी है कि आखिर राजनीति के अपराधीकरण से कैसे निपटा जाए और आगे की राह क्या हो सकती है। इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण है चुनाव के लिए फंडिंग, चुनाव सुधारों पर विभिन्न समितियों के निर्देशों को अपनाना। दिनेश गोस्वामी समिति और इंद्रजीत समिति ने चुनावों के राज्य वित्त पोषण की सिफारिश की है, जो काफी हद तक काले धन के उपयोग पर अंकुश लगाएगा और इस तरह राजनीति के अपराधीकरण को सीमित करने पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ेगा। साथ ही मतदाताओं को चुनाव के दौरान धन, उपहार और अन्य प्रलोभनों के दुरुपयोग के बारे में भी जागरूक रहने की जरूरत है। इसके अलावा वित्त पोषण में अधिक पारदर्शिता लाने से राजनीतिक दलों के लिए गैंगस्टर्स को शामिल करना कम आकर्षक हो जाएगा।
जितना जल्दी हो सके ज्यादा से ज्यादा फास्ट ट्रैक अदालतें गठित की जानी चाहिए, क्योंकि राजनेता जानबूझकर न्यायिक प्रक्रिया में देरी करते हैं ताकि बिना किसी डर के वो अपने पदों पर बने रहें। साथ ही चुनाव आयोग को अपराधियों और राजनेताओं के बीच साठगांठ को तोड़ने के लिए पर्याप्त उपाय करने चाहिए। आरोपी व्यक्तियों को चुनाव में खड़े होने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। राजनीतिक दलों को भी सुनिश्चित करना होगा कि वो ऐसे लोगों को चुनाव लड़ने के लिए टिकट ना दे। आपराधिक पृष्ठभूमि वाले राजनेताओं को उनके कार्यों के लिए जवाबदेह ठहराया जाए। ये राजनीतिक भ्रष्टाचार के लिए सख्त कानून और दंड लागू करके और ये सुनिश्चित करके किया जा सकता है कि न्यायपालिका स्वतंत्र है और राजनीतिक प्रभाव से मुक्त है। अंत में राजनीति के अपराधीकरण को रोकने के लिए राजनीतिक इच्छा शक्ति की जरूरत है। राजनेताओं को स्वयं एक उदाहरण स्थापित करने और ये सुनिश्चित करने का बीड़ा उठाना चाहिए कि केवल ईमानदार और कानून का पालन करने वाले व्यक्तियों को ही सार्वजनिक पद धारण करने की अनुमति दी जाए। ये राजनीतिक व्यवस्था में अखंडता और जवाबदेही की संस्कृति बनाने में मदद कर सकता है और इस तरह से सभी लोग मिलकर देश से राजनीति के अपराधीकरण को समाप्त कर सकते हैं। अंत में विषय से संबंधित मुख्य परीक्षा का एक सवाल भी नोट कर लेते हैं। राजनीति के अपराधीकरण से आप क्या समझते हैं? ये लोकतंत्र के लिए कितना खतरनाक है? चर्चा कीजिए। उम्मीद है आज का ये विषय आपकी परीक्षाओं के लिहाज से बेहद कारगर साबित होगा।